Hello students, RG studio channel में आपका हार्दिक स्वागत है। मेरा नाम राहुल है, मैं एक टीचर हूं। इस वीडियो में मैं आपको एग्रीकल्चर से संबंधित 50 महत्वपूर्ण प्रश्न बताने जा रहा हूं। जैसे ये प्रश्न जो है एग्रीकल्चर से संबंधित जो एग्जाम होते हैं, ICAR और उत्तराखंड वन दरोगा की भर्ती आ रखी है, जो कि अब जिसका पेपर अप्रैल में प्रस्तावित है, तो इन पेपरों के लिए प्रश्न बहुत अधिक उपयोगी है। और अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं जिसमें कि एग्रीकल्चर और विज्ञान से संबंधित प्रश्न आते हैं, उन सभी के लिए वीडियो बहुत अधिक उपयोगी है। जो कैंडिडेट्स उत्तराखंड राज्य के वन दरोगा एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं और अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी कर रहे हैं और इसके लिए ऑनलाइन या ऑफलाइन कोचिंग ज्वाइन करना चाहते हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की PDF notes लेना चाहते हैं, वो व्हाट्सअप कर सकते हैं 9411513974 पे। और कॉम्पिटेटिव एग्जाम की स्टडी के लिए व्हाट्सएप ग्रुप बना रखा है, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। यहाँ पे मैं उत्तराखंड राज्य के वन दरोगा के जो एग्जाम है उससे संबंधित एग्रीकल्चर के लिए 50 महत्वपूर्ण प्रश्न बताने जा रहा हूँ। वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा और चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें ताकि आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के वीडियोज मिलते रहें और विभिन्न जॉब्स और एडमिशंस के लिए जो नए अपडेट्स आते हैं उसकी जानकारी मिलती रहे। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, अमेरिकन सोसाइटी ऑफ एग्रोनॉमी की स्थापना हुई थी। अमेरिकन सोसाइटी ऑफ एग्रोनॉमी की स्थापना कब हुई थी? इसका सही उत्तर है 1908 में। अमेरिकन सोसाइटी ऑफ एग्रोनॉमी की स्थापना 1908 में हुई थी। इसकी मैं और व्याख्या आपको बता देता हूं। अमेरिकन सोसाइटी ऑफ एग्रोनॉमी की स्थापना सन 1908 में हुई थी। प्रश्न सेकंड है, भारत में इंडियन सोसाइटी ऑफ एग्रोनॉमी की स्थापना की गई थी। इंडियन सोसाइटी ऑफ एग्रोनॉमी की स्थापना भारत में, इंडिया में 1955 में हुई। तो इंडिया में इंडियन सोसाइटी ऑफ एग्रोनॉमी की स्थापना 1955 में हुई थी। भारत में Indian society of agronomy, Indian society of agronomy की स्थापना वर्ष 1955 में हुई थी। क्वेश्चन नंबर 3 है, ऐसी फसल कौन सी है जिसे कम से कम 8 घंटे प्रकाश की आवश्यकता होती है? ऐसी कौन सी फसल है जिसे कम से कम 8 घंटे प्रकाश की आवश्यकता होती है? ऑप्शन ए गेहूं, ऑप्शन बी धान, ऑप्शन सी चना, ऑप्शन डी जौ। सही उत्तर है धान। धान वह फसल होती है जिसको कम से कम 8 घंटे प्रकाश की आवश्यकता होती है। धान की जो फसल होती है इसे कम से कम 8 घंटे प्रकाश की आवश्यकता होती है। क्वेश्चन नंबर 4 है, फलों वाली फसलें हैं। फलों वाली फसलें कौन सी हैं? ऑप्शन ए खरबूजा, ऑप्शन बी खीरा, ऑप्शन सी तरबूज, ऑप्शन डी ये सभी। सही उत्तर है ऑप्शन डी ये सभी। तरबूजा, खीरा और तरबूज ये सभी फलों वाली फसलें हैं।
तो यहाँ पे मैं इसके बारे में और बता देता हूँ। फलों वाली जो फसलें होती है वो इस प्रकार से होती है: खरबूजा, तरबूज, खीरा, ककड़ी, फूट, टमाटर, मिर्च आदि। क्वेश्चन नंबर 5 है, देश को योजना आयोग द्वारा किसने जलवायु क्षेत्रों में बांटा गया है? देश को योजना आयोग द्वारा कितने जलवायु क्षेत्रों में बांटा गया है? इसका जो सही उत्तर है ये 15 है। जो हमारा देश है इसको योजना आयोग द्वारा 15 जलवायु क्षेत्रों में बांटा गया है। क्वेश्चन नंबर 6 है, देश की कुल कितने कृषि पारिस्थितिक क्षेत्र हैं? हमारे देश में कुल कितने कृषि पारिस्थितिक क्षेत्र हैं? सही उत्तर है 21। हमारे देश में कुल 21 कृषि पारिस्थितिक क्षेत्र हैं। इनकी मैं और व्याख्या बता देता हूँ। जो हमारे देश है इसको कुल 21 कृषि पारिस्थितिक क्षेत्रों में बांटा गया है, जिन्हें पुनः 60 उप कृषि पारिस्थितिक क्षेत्रों में बांटा गया है। देश के योजना आयोग ने देश को 15 कृषि जलवायु क्षेत्रों में बांटा है तथा इसे पुनः 73 उप जलवायु क्षेत्रों में बांटा गया है। तो जो योजना आयोग द्वारा जो जलवायु क्षेत्र में बांटा गया है वो 15 और इसे पुनः 73 उप जलवायु क्षेत्रों में बांटा गया है। क्वेश्चन नंबर 7 है, हरित क्रांति शब्द की उत्पत्ति किसने की थी? हरित क्रांति शब्द की उत्पत्ति किसने की थी? इसका उत्तर है डॉक्टर विलियम गॉड। हरित क्रांति शब्द की उत्पत्ति डॉक्टर विलियम गॉड द्वारा की गई थी। क्वेश्चन नंबर 8 है, एग्रोनॉमी शब्द किस भाषा से लिया गया है? एग्रोनॉमी शब्द किस भाषा से लिया गया है? इसका उत्तर है ग्रीक। एग्रोनॉमी शब्द ग्रीक भाषा से लिया गया है। इसकी मैं और आपको एक्सप्लेनेशन बता देता हूं। सस्य विज्ञान जिसे कि एग्रोनॉमी कहते हैं, यह शब्द ग्रीक भाषा के एग्रोस एवं नोमोस शब्दों से बनाया गया है, जिससे एग्रोस का अर्थ होता है खेत तथा नोमोस का अर्थ है प्रबंध। तो बहुत ही अच्छी ये जानकारी है। जो एग्रोनॉमी शब्द है ये ग्रीक भाषा के एग्रोस तथा नोमोस शब्दों से बनाया गया है, जिससे एग्रोस का अर्थ होता है खेत तथा नोमोस का अर्थ है प्रबंध। एग्रोस का अर्थ होता है खेत और नोमोस का अर्थ है प्रबंध, अर्थात एग्रोनोमोस का अर्थ है भूमि का प्रबंध। एग्रोनोमोस जो अर्थ शब्द होता है इसका अर्थ होता है भूमि का प्रबंध। क्वेश्चन नंबर 9 है, राष्ट्रीय कृषि वानिकी अनुसंधान संस्थान स्थित है। राष्ट्रीय कृषि वानिकी अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? उत्तर है झांसी में। राष्ट्रीय कृषि वानिकी अनुसंधान संस्थान झांसी में स्थित है। क्वेश्चन नंबर 10 है, एग्रीकल्चर शब्द लिया गया है। सही उत्तर है लैटिन भाषा से। एग्रीकल्चर शब्द जो है ये लैटिन भाषा से लिया गया है, जबकि एग्रोनॉमी जो शब्द है यह ग्रीक भाषा से लिया गया है। क्वेश्चन नंबर 11 है, भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद के प्रथम महानिदेशक थे। सही उत्तर है डॉक्टर बीपी पाल। भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद के प्रथम महानिदेशक डॉक्टर बीपी पाल थे।
क्वेश्चन नंबर 12 है, भारत में रॉयल कमीशन ऑफ एग्रीकल्चर किस वर्ष में गठित किया गया था? उत्तर है इसका 1926। भारत में रॉयल कमीशन ऑफ एग्रीकल्चर 1926 वर्ष में गठित किया गया था। क्वेश्चन नंबर 13 है, भारत में कृषि मौसम विज्ञान महानिदेशालय स्थित है। उत्तर है पुणे। भारत में कृषि मौसम विज्ञान महानिदेशालय पुणे में स्थित है। क्वेश्चन नंबर 14 है, सस्य विज्ञान है। ऑप्शन ए विज्ञान, ऑप्शन बी कला, ऑप्शन सी विज्ञान व कला दोनों, ऑप्शन डी उपरोक्त में से कोई नहीं। सही उत्तर है ऑप्शन सी विज्ञान व कला दोनों। सस्य विज्ञान, विज्ञान व कला दोनों है। इसकी व्याख्या है, सस्य विज्ञान कृषि की वह शाखा है जो फसल उत्पादन एवं भूमि प्रबंध की विभिन्न क्रियाओं की कला, दक्षता एवं वैज्ञानिक सिद्धांतों का व्यवहारिक ज्ञान प्रदान करती है। सस्य विज्ञान, विज्ञान व कला दोनों है। सस्य विज्ञान के पिता पीटर डे क्रेसेंजी है। एग्रोनॉमी विषय को अलग से स्वतंत्र रूप से सन 1900 ईस्वी में मान्यता प्राप्त हुई। क्वेश्चन नंबर 15 है, सस्य विज्ञान का पिता है। इसका सही उत्तर है पीट्रो डे क्रेसेंजी। सस्य विज्ञान का ये पिता कहलाते हैं Pietro de Crescenzi. Question number 16 है, राष्ट्रीय कृषि आयोग का गठन हुआ था। राष्ट्रीय कृषि आयोग का गठन कब हुआ था? उत्तर है 1971 में। राष्ट्रीय कृषि आयोग का गठन 1971 में हुआ था। इसकी और व्याख्या मैं बता देता हूँ। राष्ट्रीय कृषि आयोग का गठन 1971 में हुआ था, जिसे भारत सरकार द्वारा गठित किया गया था। क्वेश्चन नंबर 17 है, ICAR की स्थापना हुई थी। उत्तर है इसका 1905 में। ICAR की स्थापना 1905 में हुई थी। क्वेश्चन नंबर 18 है, भारत की मुख्य खाद्य फसल है। उत्तर है धान। भारत की मुख्य खाद्य फसल गेहूं, धान, मक्का, बाजरा में से धान है। क्वेश्चन नंबर 19 है, भारत में रबड़ का उत्पादन सबसे अधिक होता है। <coughs> सही उत्तर है केरल। भारत में रबर का उत्पादन सबसे अधिक केरल में होता है। क्वेश्चन नंबर 20 है, उत्पादन की दृष्टि से भारत में चाय पैदा करने वाला प्रथम राज्य है। उत्पादन की दृष्टि से भारत में चाय पैदा करने वाला प्रथम राज्य है। Option A Assam, option B Kerala, option C Paschim Bengal, option D Maharashtra. सही उत्तर है ऑप्शन ए असोम। उत्पादन की दृष्टि से भारत में चाय पैदा करने वाला प्रथम राज्य असोम है। क्वेश्चन नंबर 21 है, विश्व में दालों का सबसे अधिक क्षेत्रफल है। विश्व में दालों का सबसे अधिक क्षेत्रफल है। ऑप्शन ए भारत में, ऑप्शन बी पाकिस्तान में, ऑप्शन सी भूटान में, ऑप्शन डी अफ्रीका में। सही उत्तर है ऑप्शन ए भारत में। विश्व में दालों का सबसे अधिक क्षेत्रफल भारत में है। क्वेश्चन नंबर 22 है, विश्व में तंबाकू उत्पादन की दृष्टि से भारत का कौन सा स्थान है?
विश्व में तंबाकू उत्पादन की दृष्टि से भारत का कौन सा स्थान है? प्रथम है, द्वितीय, तीसरा है, चौथा है। सही उत्तर है तीसरा। विश्व में तंबाकू उत्पादन की दृष्टि से भारत का तीसरा स्थान है। क्वेश्चन नंबर 23 है, भारत में दलहन का सर्वाधिक उत्पादन होता है। इसका सही उत्तर है मध्य प्रदेश में। भारत में दलहन का सर्वाधिक उत्पादन, जो ऑप्शन दे रखे हैं मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र, राजस्थान, मध्य प्रदेश सही है। भारत में दलहन का सर्वाधिक उत्पादन मध्य प्रदेश में होता है। क्वेश्चन नंबर 24 है, उत्पादन की दृष्टि से भारत में कॉफी पैदा करने वाला प्रथम राज्य है। Option A Tamil Nadu, option B Karnataka, option C Assam, option D Maharashtra. सही उत्तर है कर्नाटक। उत्पादन की दृष्टि से भारत में कॉफी पैदा करने वाला प्रथम राज्य कर्नाटक है। क्वेश्चन नंबर 25 है, भारत में सबसे अधिक रेशम उत्पादन होता है। असम में, पश्चिम बंगाल में, कर्नाटक में, तमिलनाडु में। सही उत्तर है कर्नाटक में। भारत में सबसे अधिक रेशम उत्पादन कर्नाटक में होता है। भारत में जो सबसे अधिक रेशम उत्पादन होता है वो कर्नाटक में होता है। क्वेश्चन नंबर 26 है, C4 पौधे हैं। C4 पौधे कौन से होते हैं? Option A Makka, option B धान, ऑप्शन सी सरसों, ऑप्शन डी जौ। सही उत्तर है मक्का। C4 जो पौधे होते हैं ये मक्का होते हैं। क्वेश्चन नंबर 27 है, बिना मृदा के पौधों की खेती को कहते हैं। बिना मृदा के पौधों की खेती को कहते हैं। Option A hydroponics, option B silviculture, option C soil culture, option D उपरोक्त में से कोई नहीं। सही उत्तर है ऑप्शन ए हाइड्रोपोनिक्स। बिना मृदा के पौधों की खेती को हाइड्रोपोनिक्स कहते हैं। जो बिना मृदा के पौधों की खेती की जाती है उसको हाइड्रोपोनिक्स कहते हैं। इसकी व्याख्या है, बिना मृदा के पौधों की खेती को हाइड्रोपोनिक्स कहते हैं। हाइड्रोपोनिक्स या हाइड्रोपोनिक्स को बिना मृदा की खेती या सॉइल लेस कल्चर भी कहते हैं। क्वेश्चन नंबर 28 है, पौधों की वृद्धि का मापक है। पौधों की वृद्धि का मापक है। Option A crescograph, option B planimeter, option C hydrometer, option D उपरोक्त में से सही कोई नहीं। जो सही उत्तर है केस्कोग्राफ। पौधों की जो वृद्धि का मापक होता है, पौधों की वृद्धि का जो मापक होता है इसको केस्कोग्राफ कहते हैं। केस्कोग्राफ पौधों की वृद्धि का मापक होता है। अब मैं आपको अलग अलग उपकरण और इनके उपयोग बता देता हूँ। हाइग्रोमीटर जो होता है इसका उपयोग वायुमंडल की आर्द्रता मापने के लिए होता है। हाइग्रोमीटर का जो उपयोग होता है वायुमंडल की आर्द्रता मापने के लिए किया जाता है। प्लेनोमीटर जो होता है इसका उपयोग पत्ती के तल का क्षेत्रफल मापने के लिए किया जाता है। केस्कोग्राफ का उपयोग पौधों की वृद्धि का मापक होता है। पौधों की वृद्धि का जो मापक होता है ये केस्कोग्राफ होता है।
और एटमोमीटर जो होता है ये वाष्पोत्सर्जन रेट मापने का यंत्र है। एटमोमीटर वाष्पोत्सर्जन रेट मापने का यंत्र होता है। क्वेश्चन नंबर 29 है, राष्ट्रीय बीज निगम की स्थापना की गई। राष्ट्रीय बीज निगम की स्थापना की गई, जो ऑप्शन है 1963, 1964, 1965, 1966। सही उत्तर है 1963 में। राष्ट्रीय बीज निगम की स्थापना 1963 में की गई। क्वेश्चन नंबर 30 है, C3 पौधे हैं। C3 पौधे हैं गेहूं, उर्द, मूंग, ये सभी। तो सही उत्तर है गेहूं, उर्द, मूंग, ये सभी C3 पौधे हैं। C3 पौधे जो होते हैं ये गेहूं, उर्द, मूंग, ये सभी C3 पौधे हैं। क्वेश्चन नंबर 31 है, भारत के कुल कृषि क्षेत्र में धान्य फसलें उगाई जाती हैं। भारत के कुल कृषि क्षेत्र में धान्य फसलें उगाई जाती हैं। Option A 97.15%, option B 21.5%, option C 20.0%, option D उपरोक्त में से कोई नहीं। सही उत्तर है ऑप्शन ए 97.15%। भारत के कुल कृषि क्षेत्र में धान्य फसलें उगाई जाती हैं 97.15%। क्वेश्चन 32 है, रबी की शीघ्र पकने वाली फसल है। रबी की शीघ्र पकने वाली फसल है। ऑप्शन है ककड़ी, मूंग, अरहर, मक्का। सही उत्तर है ककड़ी। रबी की शीघ्र पकने वाली फसल ककड़ी है। क्वेश्चन नंबर 33 है, सोयाबीन उदाहरण है। सोयाबीन उदाहरण है। ऑप्शन ए धान्य फसल का, ऑप्शन बी छोटे अनाज का, ऑप्शन सी चारे की फसल का, ऑप्शन डी दलहनी फसल का। सही उत्तर है दलहनी फसल का। सोयाबीन जो क्वेश्चन नंबर 33 था, सोयाबीन उदाहरण है। तो सोयाबीन जो उदाहरण होता है ये दलहनी फसल का उदाहरण होता है। सोयाबीन दलहनी फसल का उदाहरण होता है। इसकी मैं और व्याख्या बता देता हूँ। जो दलहनी फसलें होती हैं ये होती है सोयाबीन, मटर, उर्द, मूंग, चना, अरहर, मसूर आदि। दलहनी फसलें होती हैं सोयाबीन, मटर, उर्द, मूंग, चना, अरहर, मसूर आदि। तिलहन फसलें जो होती है ये होती है मूंगफली, तोरिया, सरसों, अलसी, सूरजमुखी आदि। और रेशे वाली फसलें होती है कपास, जूट, सनई आदि। क्वेश्चन नंबर 34 है, नशे वाली फसल में किस पौधे का उपयोग किया जाता है? नशे वाली फसल में किस पौधे का उपयोग किया जाता है? ऑप्शन ए चाय, ऑप्शन बी कस्तूरी, ऑप्शन सी ढेंचा, ऑप्शन डी लोबिया। सही उत्तर है ऑप्शन ए चाय। नशे वाली फसल में चाय के जो पौधे हैं, जो नशे वाली फसल होती है इसमें चाय के पौधे का उपयोग किया जाता है।
क्वेश्चन नंबर 35 है, भारत में आयात किया जाता है। ऑप्शन ए अनाजों के लिए, ऑप्शन बी दलहनों के लिए, ऑप्शन सी तिलहनों के लिए, ऑप्शन डी उपरोक्त में से कोई नहीं। सही उत्तर है ऑप्शन बी दलहनों के लिए। भारत में आयात किया जाता है दलहनों के लिए। क्वेश्चन नंबर 36 है, वर्ष 1990 में भारत की राष्ट्रीय आय में कृषि का प्रतिशत था। वर्ष 1990 में भारत की राष्ट्रीय आय में कृषि का प्रतिशत था 2% था, 44% था, 52% था, 31.00% था। सही उत्तर है 31.00%। वर्ष 1990 में भारत की राष्ट्रीय आय में कृषि का उत्पादन, कृषि का जो प्रतिशत था ये 31.00% था। क्वेश्चन नंबर 37 है, रबी की फसल कहा जाता है जो ऑप्शन ए जून में बोई जाती है, ऑप्शन बी मार्च में बोई जाती है, ऑप्शन सी दिसंबर में बोई जाती है, ऑप्शन डी अक्टूबर में बोई जाती है। सही उत्तर है ऑप्शन डी अक्टूबर में बोई जाती है। रबी की फसल कहा जाता है उसे जो कि अक्टूबर में बोई जाती है। क्वेश्चन नंबर 38 है, निम्न में खरीफ की फसल का उदाहरण है। खरीफ की फसल का उदाहरण कौन सा है? यहाँ पे जो फसलें दे रखी है गेहूं, मक्का, खीरा, सरसों। सही उत्तर है मक्का। खरीफ की फसल का उदाहरण जो फसलें दे रखी है इसमें से मक्का है। इसकी व्याख्या है, खरीफ की फसलें जो होती है इस वर्ग की फसलों को बोते समय अधिक तापक्रम तथा आर्द्रता व पकते समय शुष्क वातावरण की आवश्यकता होती है। तो खरीफ की फसलों के बारे में बहुत अच्छी जानकारी है। खरीफ की जो फसलें होती है, इस वर्ग की जो फसलें होती है, इनको बोते समय अधिक तापक्रम तथा आर्द्रता व पकते समय शुष्क वातावरण की आवश्यकता होती है। जो खरीफ की फसलें होती है ये धान, मक्का, ज्वार, मूंग, लोबिया, कपास, बाजरा आदि होती है। खरीफ की जो फसलें होती है ये धान, मक्का, ज्वार, मूंग, लोबिया, कपास, बाजरा आदि होती है। क्वेश्चन नंबर 39 है, मनुष्य ने घर का निर्माण किस युग में रहना प्रारंभ किया? मनुष्य ने घर का निर्माण किस युग में रहना प्रारंभ किया? ऑप्शन ए शिकारी युग, ऑप्शन बी बर्बर युग, ऑप्शन सी पशुपालन युग, ऑप्शन डी पत्थर युग। सही उत्तर है पशुपालन युग। मनुष्य ने घर का निर्माण पशुपालन युग में रहना प्रारंभ किया। क्वेश्चन नंबर 40 है, पीएच मान के आधार पर लवण प्रतिरोधी पौधा है। पीएच मान के आधार पर लवण प्रतिरोधी पौधा है। ऑप्शन ए आलू, ऑप्शन बी जई, ऑप्शन सी धान, ऑप्शन डी चुकंदर। सही उत्तर है चुकंदर। पीएच मान के आधार पर लवण प्रतिरोधी पौधा चुकंदर है। क्वेश्चन नंबर 41 है, लोबिया का उपयोग किस कार्य में नहीं किया जाता है? ऑप्शन ए मृदा के कटाव को रोकने में, ऑप्शन बी हरी खाद के रूप में, ऑप्शन सी सब्जी के रूप में, ऑप्शन डी ऊसर मृदा के उपचार में। सही उत्तर है ऊसर मृदा के उपचार में लोबिया का उपयोग नहीं किया जाता है। और लोबिया का जो उपयोग है ये मृदा के कटाव को रोकने में, हरी खाद के रूप में और सब्जी के रूप में किया जाता है। क्वेश्चन नंबर 42 है, भारत में राष्ट्रीय आय में वन का प्रतिशत है। सही उत्तर है 2। भारत में राष्ट्रीय आय में वन का प्रतिशत 2 है, 2% है भारत की राष्ट्रीय आय में वन का प्रतिशत।
क्वेश्चन नंबर 43 है, देश में कितने मूल्य का मांस विदेशों को भेजा जाता है? Option A 755.4 million, option B 855.4 million, option C 955.4 million, option D उपरोक्त में से कोई नहीं। सही उत्तर है 855.4 मिलियन मूल्य का मांस विदेशों को भेजा जाता है। 855.4 मिलियन मूल्य का मांस विदेशों को भेजा जाता है भारत से। क्वेश्चन नंबर 44 है, वर्ष 1950-51 में देश में कुल खाद्यान्न उत्पादन था। ऑप्शन दे रखे 50.8 million, 45.5 million ton, 40.8 million ton और डी ओ उपरोक्त में से कोई नहीं। सही उत्तर है 50.8 मिलियन। वर्ष 1950-51 में देश में कुल खाद्यान्न उत्पादन 50.8 मिलियन टन था। क्वेश्चन नंबर 45 है, भारत में कुल पशुधन का मूल्य है। Option A 218.1 crore, option B 228.1 crore, option C 328.1 crore, option D उपरोक्त में से कोई नहीं। सही उत्तर है ऑप्शन बी 228.1 करोड़। भारत में कुल पशुधन का मूल्य 228.1 करोड़ है। क्वेश्चन नंबर 46 है, हमारे देश में चीनी का वार्षिक उत्पादन है। Option A 125 lakh ton, option B 135 lakh ton, option C 145 lakh ton, option D उपरोक्त में से कोई नहीं। सही उत्तर है ऑप्शन सी 145 लाख टन। हमारे देश में चीनी का वार्षिक उत्पादन 145 लाख टन है। क्वेश्चन नंबर 47 है, भारत प्रारंभ में मनुष्य ने कृषि यंत्र का निर्माण किया। प्रारंभ में मनुष्य ने किस कृषि यंत्र का निर्माण किया? ऑप्शन ए हड्डी, ऑप्शन बी पत्थर, ऑप्शन सी लकड़ी, ऑप्शन डी लोहा। सही उत्तर है लकड़ी। प्रारंभ में मनुष्य ने लकड़ी जो कृषि यंत्र है इसका निर्माण किया। क्वेश्चन नंबर 48 है, हमारे देश की राष्ट्रीय आय में 1% भाग किससे संबंधित है? सही उत्तर है मत्स्य पालन से। हमारे देश की राष्ट्रीय आय में 1% भाग जो ऑप्शन है पशुपालन, मधुमक्खी पालन, मत्स्य पालन, उपरोक्त में से कोई नहीं। सही उत्तर है मत्स्य पालन। हमारे देश की राष्ट्रीय आय में 1% भाग मत्स्य पालन से संबंधित है। क्वेश्चन नंबर 49 है, एक भूमि को छोड़कर दूसरी भूमि पर खेती करने को कहा जाता है। यांत्रिक खेती, गहन खेती, विस्तृत खेती, शिफ्टिंग खेती। सही उत्तर है शिफ्टिंग खेती। एक भूमि को छोड़कर दूसरी भूमि पर खेती करने को शिफ्टिंग खेती कहा जाता है। इसकी व्याख्या है, शिफ्टिंग खेती जो होती है एक भूमि को छोड़कर दूसरी पर खेती करने को शिफ्टिंग खेती कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर 50 है, औषधीय पौधे का उदाहरण है। Option A alfalfa, option B बथुआ, ऑप्शन सी कौंदो, ऑप्शन डी पोस्ट। ऑप्शन दो यहाँ पे दे रखे हैं, उसमें से अल्फाल्फा औषधीय पौधे का उदाहरण है। अल्फाल्फा जो होता है ये औषधीय पौधे का उदाहरण होता है।
इस वीडियो में मैंने आपको 50 महत्वपूर्ण प्रश्न बताए हैं जो कि वन दरोगा उत्तराखंड के एग्जाम और अन्य एग्जाम जिसमें कि एग्रीकल्चर कृषि से संबंधित प्रश्न आते हैं, जैसे कि ICAR exam और अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए ये प्रश्न बहुत अधिक उपयोगी हैं। और जो कैंडिडेट्स विभिन्न प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी कर रहे हैं, जैसे कि उत्तराखंड वन दरोगा का जो एग्जाम है ये अप्रैल में प्रस्तावित है, अप्रैल 2020 में, और अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी कर रहे हैं और इसके लिए ऑनलाइन या ऑफलाइन कोचिंग ज्वाइन करना चाहते हैं वो व्हाट्सअप कर सकते हैं 9411513974 पे। और कॉम्पिटेटिव एग्जाम की स्टडी के लिए व्हाट्सअप ग्रुप बना रखा है जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें ताकि इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के वीडियो मिलते रहें और विभिन्न जॉब्स और एडमिशंस के लिए जो नए अपडेट्स आते हैं उसकी जानकारी मिलती रहे। वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट जरूर कीजिएगा। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।